सब औरतें लाइन लगा के एक एक साड़ी ले लो और साथ में सौ रुपय भी साड़ी और रुपय किसलिए? चुनाओ जीतने की खुशी में बगर चुनाओ तो कल होगा चुनाओ कल हो या परसो लेकिन चुनाओ हम लोग ही जीतेंगे और हमारा ये हुकम है के वोट हमको ही मिलेगा हो सकता है तुम में से के ये औरतों को हमारा एलान मन्सूर न हो और वो हमें वोट देना न चाहे कोई बात नहीं उनके लिए भी हमारे पास एक साड़ी है ये सफेद साड़ी और ये साड़ी इतनी लंबी है कि ये उनके विद्वा होने पर भी काम आ सकती है और उनके पती के कफन के खाम भी जो जो औरत सुआगवती बने रहना चाहती है वो ये लाल साड़ी ले ले और यही साड़ी पैन कर उसे कल वोट देना आना है ताकि उसे याद रहे वोट किसे देना है गलती ना हो आओ, साड़ी ले लो क्या हो, साड़ी नहीं लेगी सुहागन बनने से पहले ही विद्वा बना देंगे चुपचाप साड़ी ले और कल जाके वोट दे देना समझे वरना उस सीरों को तो हम मार ही देंगे और साथ में तेरे मामा को भी जिन्दा गार देंगे अरे, तू हसी क्यों? साड़ी का रंग तो खत्रे का रंग है, लाल रंग खत्रे से बचना कल चुनाव है तो बेटो यह थे हुआ कि गाउं के मर्दों को दारू पिलाओ खुब दारू पिलाओ इतना दारू पिलाओ कि उनको सुबा उट डालने का होश्ची न रहे मर्दों का जितना कम उट डालेगा उतना हमको फाइदा है क्योंकि ओरतों का वोट तो हमको मिलेगा ही पिता जी, मैंने बसंती को भी नाचने के लिए बुला लिया है अरुब तो बहुत अच्छा किया है, नचाओ उसको, आप भाझ नचाओ जिल्नावाद चौदी सार जिल्नावाद सब चौदी सार ने हमारी शारी पैन रखी है देखा, इन सारे मर्दों ने हमारी शराब पी रखे जादी साथ, जादी साथ यार, गाओं की सभी और तो ने चौटे भी इनी सारीय पैन रखी है यार, मुझे अमीद नहीं है कि करांती साब को बोट मिलेगा लगता है, इस बार भी चौदर ही जीतेगा भगवान, इस गाओं को बचा ग्रिप्या ध्यान से सुनिये रामपूर पंचायत के प्रधान के चुनाओं में श्री कांती कुमार को विजई गोशित किया जाता है दारू हमरा पिया और वोट उसको डाला साड़ी हमरा पैना और वोट उसको डाला एक दिन का वोटिंग ने हमरा 35 साल का राज को हिला दिया पिता जी साड़ी देने का प्लान आप ये बनाया था दारू पिलवाने का प्रोग्राम भी आप ही का था वन्ना हम तो हमेशा की तरह बूत पर कबजा करके सारे के सारे वोट खुद ही डाल देते और उनके भी जो मर चुके हैं सारी रात इकाउम वाले खुशी मनाते रहे इक खुशी उनकी जीत की खुशी नहीं थी बेटा इक खुशी हमरी हार की खुशी थी उस दूसरे कुटे हमरी हार का जशन मानाते रहे बेटा उनकी खुशी को हम गम में बदल देंगे उन्होंने रात खुशी में मनाई है अब दिन गम में बिताएंगे जाओ जाओ यहां खड़ा रहके हमको जूटा तसलीम मत तो अपना साड़ी सब के बदन से उतारो नंगा कर तो सब को नंगा जाओ बिटा जाओ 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 अबिटाओ जाओ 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 जाँ जाओ झाओ झाओ जाओ के इस साफ जाओ जाओ curso से जाओ जैब प्रोपिरो जाओ झाल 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 मेरे बेटे चले के झाल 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 रामपूर में आतंग वादियों ने जिस तरह इंसानों का खून पानी की तरह गंदी नालियों में भाया है उसके बारे में तो आप सब लोगों को पता ही होगा इस से बड़े दुख की बात और क्या हो सकती है सर के इंसान इंसाने छोड़कर शेतान बन चुका है इन शेतानों को खत्म करने के लिए ही देश को पुलिस डिपार्टमेंट की जरूरत है इस कहानी को शुरू आतंग वादियों ने किया है लेकिन इसे अंजाम हमारा पुलिस डिपार्टमेंट देगा एस पी कुल भूशन यस सर तुम्हें आज ही रामपुर जाना होगा राइट सर कुल भूशन का आर्थ होता है कुल का भूशन हमारे लिए ये हमारा डिपार्टमेंट ही हमारा कुल है और मेरी नजर में तुम इसके भूशन हो तुमारे बेटे का नाम भी आतंग वादियों से जुड़ा है अब हमारे डिपार्टमेंट की इज़त रखना तुमारे हात में है सर जिस दिन मैंने पुलिस डिपार्टमेंट जान किया था मेरे सबसे पहरे रिष्टों और जजबातों की आहूती दी थी I feel proud of you जान किया जान किया था